ये किसान पति पत्नी लोगों को हाईली न्यूट्रिशियस सुपर फूड खिला रहे हैं। इन्होंने अपने घर पर एक प्रोसेसिंग यूनिट लगाई है। इस यूनिट में ये मोरिंगा टेबलेट बनाते हैं। दरअसल मोरिंगा एक सुपर फूड है और इसी मोरिंगा पाउडर से ये मोरिंगा टेबलेट बना रहे हैं। ये किसान पति पत्नी दूसरे किसानों के लिए उदाहरण है, क्योंकि ये अपने खेत में उगाई गई फसल को खुद ही प्रोसेस करते हैं और खुद ही मार्केट करते हैं। इससे इनकी आमदनी भी बढ़ी है और लोगों की सेहत भी अच्छी हो रही है। हरियाणा में भिवानी जिले के इसरवाल गांव के रहने वाले अमरजीत सिंह अपनी पत्नी सुदेश के साथ मिलकर अपने खेतों में Organic मोरिंगा उगाते हैं और फिर इससे मोरिंगा पाउडर बनाते हैं। मोरिंगा पाउडर में 90 से ज्यादा न्यूट्रिएंट्स और मिनरल्स होते हैं जो इम्यूनिटी बूस्टर का काम करते हैं। मोरिंगा पाउडर से जोड़ों के दर्द में भी लाभ मिलता है। इस तरह अमरजीत सिंह अपनी पत्नी के साथ मिलकर अपने खेत के Organic मोरिंगा पाउडर से लोगों की सेहत भी ठीक कर रहे हैं। इनका मोरिंगा पाउडर देश के अलग-अलग भागों में बिक रहा है। अब ये एक कदम आगे बढ़ाते हुए मोरिंगा पाउडर से मोरिंगा टेबलेट बना रहे हैं। तो चलिए इन्हीं से जानते हैं कि मोरिंगा टेबलेट बनाने की शुरुआत कैसे हुई। Technical Farming चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जी अमरजीत जी, मोरिंगा टेबलेट बनाने की कहानी कैसे शुरू हुई?
देखिए कुलदीप जी, हम पिछले चार पाँच साल से शुद्ध मोरिंगा की खेती कर रहे थे। तो मोरिंगा में ये हम सबको पता है कि इसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। तो इसलिए हम मोरिंगा की खेती करनी स्टार्ट कर दी। तो मोरिंगा ऐसे तो बिक नहीं सकता कि हरी पत्तियां हम बेच दें, तो उसको हमें बेचने बेचने के लिए हमें उसको अच्छे से साफ करके छाँव में सुखाया। सुखाने के बाद उसका पाउडर बना के बेचना स्टार्ट कर दिया। तो हमारा मोरिंगा पाउडर बड़ा अच्छा बिकने लगा, लोगों के अच्छे रिजल्ट आने लगे, उनके बाद रिपीट ऑर्डर आने लगे। तो फिर कुछ लोगों की डिमांड आने लगी कि हमें थोड़ा सा मोरिंगा खाने में दिक्कत आती है। वैसे सब्जी दही लस्सी में खाएं तो दिक्कत नहीं आती, लेकिन पानी में कुछ लोगों को दिक्कत आती है, पानी के साथ लेते हैं तो। तो उन लोगों की डिमांड पर हमने फिर क्या किया कि मोरिंगा की टैबलेट बनानी स्टार्ट कर दी जी।
मतलब आपने लोगों की डिमांड पर मोरिंगा टेबलेट बनानी शुरू की।
हाँ जी, लोगों की डिमांड पर ही हमने मोरिंगा टैबलेट का काम स्टार्ट किया जी।
उनका क्या कहना था?
वैसे तो देखिए मोरिंगा पाउडर खाने में कोई दिक्कत नहीं है, इसको हम सब्जी में, दाल में, दही लस्सी में मिला के खाएंगे तो इसका टेस्ट अच्छा आता है। फिर भी कुछ लोगों को थोड़ी सी दिक्कत महसूस हुई तो उनकी डिमांड पर हमने मोरिंगा की टैबलेट बनानी स्टार्ट कर दी है।
ये टेबलेट आप पति पत्नी मिलकर बनाते हैं, पूरी प्रक्रिया बताइए कैसे बनाते हैं?
मोरिंगा की टैबलेट बनाने का हम शुरू से तरीका बताता हूँ। सबसे पहले तो हम मोरिंगा की टहनियाँ काटते हैं, उनको साफ पानी से अच्छे से धो करके फिर छाँव में सुखाते हैं। सुखाने के बाद टहनियों से पत्तों को अलग करके उसका पाउडर बनाते हैं। पाउडर बनाने के बाद हमें बाइंडर की जरूरत होती है। किसी भी कोई भी टैबलेट बनती है तो हर प्रकार की किसी भी, चाहे रासायनिक टैबलेट हो कोई भी टैबलेट हो, उसमें बाइंडर पक्का डलता है। हालांकि वो बाइंडर होता है फूड ग्रेड, लेकिन हम बिल्कुल नेचुरल आइटम यूज करते हैं। इसके लिए हम यूज करते हैं गोंद कथीरा, जो बिल्कुल नेचुरल है, स्वास्थ्य के लिए लाभदायक भी है गर्मी में तो ये बहुत ही बेस्ट चीज़ है जी। अगर कोई भी जिसको गर्मी है तो वो इसको खाएगा तो ये फायदा ही करेगा, लेकिन ये भी बहुत ज़्यादा मात्रा में यूज नहीं होता। एक लीटर पानी में सिर्फ 20 ग्राम हम गोंद कथीरा रात भर भिगो के छोड़ते हैं। उस एक लीटर पानी में जितना भी पाउडर हमारा मोरिंगा का उसमें भीगता है, हल्का हल्का ही मॉइस्चर देना होता है, बहुत ज़्यादा उसको भिगोने की जरूरत नहीं, हल्का मॉइस्चर देते हैं। फिर उस पाउडर को हम इसमें जो ओवन है हमारे पास, इसमें पंद्रह दस मिनट उसको रखते हैं तो वो बिल्कुल अच्छे से सूख जाता है। सूखने के बाद उस पाउडर को छान करके हम इसे मोरिंगा की जो हमारी मशीन है टैबलेट बनाने की, इसके अंदर डाल देते हैं। ये मोरिंगा की जो मशीन है ये फिर टैबलेट बना देती है जी उनकी।
एक डिब्बे में कितनी मोरिंगा टेबलेट आती हैं और कैसे देते हैं?
ये एक डब्बे में वजन के हिसाब से तो डेढ़ सौ ग्राम होता है जी, लेकिन इसमें लगभग टैबलेट होती है एक सौ अस्सी। तो एक आदमी को लगभग पाँच ग्राम मोरिंगा पाउडर खाना होता है, तो ये छः टैबलेट खा सकता है एक दिन में, तो एक महीने की हो जाती है ये डेढ़ सौ ग्राम। तो इसमें वो अपनी सुविधा अनुसार है, दो गोली सुबह, दो शाम, दो दोपहर करे या तीन सुबह तीन शाम करे, वो तो अपनी इच्छा अनुसार भी खाने की होती है जी।
मतलब एक डिब्बा जो आप पैक करते हैं उसमें 180 टेबलेट आती हैं और एक डिब्बा 150 ग्राम का है।
हाँ जी, इसमें वजन डेढ़ सौ ग्राम है, टैबलेट की संख्या होती है एक सौ अस्सी।
ये 5 ग्राम के हिसाब से एक महीने का पूरा मोरिंगा है इसमें।
एक आदमी को पाँच ग्राम मोरिंगा खाना चाहिए एक दिन में, तो उस हिसाब से एक महीने के हो जाता है जी।
लोगों का क्या रिस्पॉन्स है इसमें?
लोगों का अच्छा रिस्पॉन्स है जी, काफ़ी लोगों को दिया हमने। लोगों ने कहा कि भैया आपने तो बहुत बढ़िया कर दिया, हमें मोरिंगा पाउडर खाने में दिक्कत थी तो अब हमें आसानी हो गई है। तो जिन लोगों की डिमांड थी उन्हीं लोगों को हमने फ़ोन करके बता दिया भाई हमने टैबलेट बनानी शुरू कर दी है, तो उन्हीं लोगों ने हमें टैबलेट का ऑर्डर कर दिया जी।
तो ये प्रोसेसिंग करने से आपको लाभ हुआ है।
वैसे तो किसान अगर मोरिंगा की खेती करता है तो गिल्ली पत्तियां बेचना आसान नहीं है। अगर किसान उसी को प्रोसेस करके बेचता है, पाउडर या टैबलेट के रूप में बेचता है, तो इसको बेचना आसान है और किसान को भी इसमें अच्छा फायदा मिल जाता है जी।
आपकी पत्नी की इसमें क्या भागीदारी है?
ये तो ये खुद ही बता देंगे जी इस बारे में तो जी।
जी सुदेश जी, आपका क्या सहयोग है इसमें?
ये मोरिंगा पाउडर हमारे खेत का तैयार किया हुआ है, जिसे हम टेबलेट भी बनाते हैं और दोनों साथ में मिलकर ये काम करते हैं और मैं मेरा घर का भी काम साथ साथ संभालती हूँ। ये काम हम दोनों खुद ही कर लेते हैं और हमारी लेबर कॉस्ट बच जाती है और हम दोनों को इसमें बहुत फ़ायदा होता है।
अमरजीत जी, डिमांड कहाँ कहाँ से आती है, क्या रिस्पॉन्स है और सेल कैसे होती है?
डिमांड तो देखिए जी, हमारे जो मोरिंगा के पाउडर की जो डिमांड थी, हमारी जो पीछे भी वीडियो देख के लोगों ने कॉल कर रहे हैं हमारे पास, उन्हीं लोगों की डिमांड थी पे हमने भी ये टैबलेट बनाई है। तो वो पूछते रहते थे हमें टैबलेट कब बनेगी, तो उन्हीं की डिमांड आनी शुरू हो गई और हम इसको कोरियर के द्वारा, वैसे तो हम इसको बाई पोस्ट भेजते हैं इंडिया पोस्ट से, ये हमें कोरियर करवा देते हैं जी यहाँ से।
तो देखा आपने कैसे ये किसान पति पत्नी अपनी फसलों की प्रोसेसिंग करके अपनी आमदनी भी बढ़ा रहे हैं और लोगों की सेहत भी अच्छी कर रहे हैं। यदि किसान अपनी फसलों की वैल्यू एडिशन करके सीधे बेचने लगे तो किसानों का मुनाफा बढ़ सकता है और दूसरी तरफ उपभोक्ताओं को भी शुद्ध चीज मिल सकती है। इसीलिए Technical Farming पर हम आपको ऐसे लोगों से मिलवाते हैं जो कुछ अलग काम कर रहे हैं और ऐसे ही किसानों को हम शुद्ध फार्म पर भी जोड़ रहे हैं ताकि आपको इन किसानों के प्रोडक्ट एक ही प्लेटफॉर्म पर मिल सकें। शुद्धता की इस मुहिम में आपका प्यार मिल रहा है। जुड़े रहिए Technical Farming से और इस मुहिम को आगे बढ़ाते रहिए। आप सबका आभार।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।